आइए जानें नवरात्रि में पूजन कैसे करना चाहिए और इसके क्या नियम हैं। तारांकन आश्विन शुक्ल प्रतिपदा को ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करें। तारांकन घर के ही किसी पवित्र स्थान पर स्वच्छ मिट्टी से वेदी बनाएं। तारांकन वेदी में जौ और गेहूं दोनों को मिलाकर बोएं। तारांकन वेदी पर या समीप के ही पवित्र स्थान पर पृथ्वी का पूजन कर वहां सोने, चांदी, तांबे या मिट्टी का कलश स्थापित करें। तारांकन इसके बाद कलश में आम के हरे पत्ते, दूर्वा, पंचामृत डालकर उसके मुंह पर सूत्र बांधें। तारांकन कलश स्थापना के बाद गणेश पूजन करें। तारांकन इसके बाद वेदी के किनारे पर देवी की किसी धातु, पाषाण, मिट्टी व चित्रमय मूर्ति विधि विधान से विराजमान करें। तारांकन तत्पश्चात मूर्ति का आसन, पाद्य, अर्घ, आचमन, स्नान, वस्त्र, गंध, अक्षत, पुष्प, धूप, दीप, नैवेद्य, आचमन, पुष्पांजलि, नमस्कार, प्रार्थना आदि से पूजन करें। इसके पश्चात दुर्गा सप्तशती का पाठ, दुर्गा स्तुति करें। तारांकन पाठ स्तुति करने के बाद दुर्गा जी की आरती करके प्रसाद वितरित करें। तारांकन इसके बाद कन्या भोजन कराएं, फिर स्वयं फलाहार ग्रहण करें। प्रतिपदा के दिन घर में ही जवारे बोने का भी विधान है। नवमी के दिन इन्हीं जवारों को सिर पर रखकर किसी नदी या तालाब में विसर्जन करना चाहिए। अष्टमी तथा नवमी महातिथि मानी जाती है। इन दोनों दिनों में पारायण के बाद हवन करें, फिर यथाशक्ति कन्याओं को भोजन कराना चाहिए। नवरात्रि में क्या करें, क्या न करें। तारांकन इन दिनों व्रत रखने वाले को जमीन पर सोना चाहिए। तारांकन ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। तारांकन व्रत करने वाले को फलाहार ही करना चाहिए। तारांकन नारियल, नींबू, अनार, केला, मौसमी और कटहल आदि फल तथा अन्न का भोग लगाना चाहिए। नवरात्रि में क्या करें, क्या न करें। तारांकन इन दिनों व्रत रखने वाले को जमीन पर सोना चाहिए। तारांकन ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए। तारांकन व्रत करने वाले को फलाहार ही करना चाहिए। तारांकन नारियल, नींबू, अनार, केला, मौसमी और कटहल आदि फल तथा अन्न का भोग लगाना चाहिए। व्रती को संकल्प लेना चाहिए कि हमेशा क्षमा, दया, उदारता का भाव रखेगा। तारांकन इन दिनों व्रती को क्रोध, मोह, लोभ आदि दुष्प्रवृत्तियों का त्याग करना चाहिए। तारांकन देवी का आह्वान, पूजन, विसर्जन, पाठ आदि सब प्रातःकाल में शुभ होते हैं, अतः इन्हें इसी दौरान पूरा करना चाहिए। तारांकन यदि घट स्थापना करने के बाद सूतक हो जाए तो कोई दोष नहीं होता, लेकिन अगर पहले हो जाए तो पूजा आदि न करें।